शमशाबाद खोरों की मूल बस्ती है। फर्रुखाबाद के निर्माण से लगभग 800 वर्ष पहले यहाँ खोर राजाओं का शासन था। शहर में अब जो खोरों के समय का शेष बचा है, उसमें पंचमुखी महादेव का हजार साल पुराना मंदिर व मक्की शाह की दरगाह आदि ही शेष है, जिसका जिक्र हम अपनी अगली पोस्टों में करेंगे। लेकिन जब जब शमशाबाद का जिक्र आता है, नवाब दूल्हा व जाफरी बेगम को याद किया जाता है। जाफरी बेगम के नाम से फतेहगढ़ में एक जाफरी मोहल्ला भी है, परंतु इतिहास में नवाब तफज्जुल हुसैन खान के बाद के नवाबों के बारे में कोई वर्णन नहीं मिलता। खासकर नवाब शमशाबाद शिया थे, वे यहाँ आकर पठानों के साथ घुल मिल गए। क्या फर्रुखाबाद के इतिहास में इनका कोई रोल था? जिज्ञासा वश तथ्यों को बटोरने की कोशिश की तो जो सामने आया वो ये है। खोरों का नगर खोर नगर आज का शमशाबाद नवाब रशीदाबाद मऊ के अंतर्गत आता था। 1714 में फर्रुखाबाद के निर्माण के बाद क्षेत्र बंगश शासन के अंतर्गत चल रहा था। 1801 में पहली बार क्षेत्र ब्रिटिश शासन में अवध प्रांत के अधीन लाया गया। ईरान के राजा रहमतुल्लाह शाह सफावी नादिर शाह द्वारा अपदस्थ होने के बाद 1737 में जब भारत आए तो मुगल बादशाह मोहम्मद शाह का शासन था। इन्हें गवर्नर अजीमाबाद नियुक्त किया गया। बाद में दिल्ली, फिर लखनऊ व अंततः सुरक्षित जगह शमशाबाद में आकर बस गए। पर्शियन भाषा व पोइट्री में सिद्धहस्त इस विद्वान परिवार का हिंदुस्तान व ईरान में बड़ा सम्मान था। 1827 में अवध नवाब नसीर उद्दीन हैदर के दरबार में प्रधानमंत्री फजले अली खान की पुत्री जाफरी बेगम का विवाह नवाब सईद मोहम्मद अली खान सफावी उर्फ नवाब दूल्हा से संपन्न हुआ। शमशाबाद में तीन बड़े गांव खरीदकर इन्हें दिए गए। नवाब दूल्हा पर्शियन भाषा के प्रकांड विद्वान थे। इन्होंने पर्शियन भाषा में 20 पुस्तकें लिखी। ब्रिटिश शासकों ने इनके साथ मिलकर शमशाबाद में तंबाकू व नील की खेती का व्यवसाय किया। बंगश व अंग्रेजों के दैनिक कार्यों का ऐतिहासिक ब्यौरा इनके द्वारा लिखित डायरी से मिलता है। अनेकों अंग्रेज लेखकों ने अपनी पुस्तकों में इनकी डायरी को उद्धृत किया है। नवाब दूल्हा को मजिस्ट्रेट का ऑनरेरी पद दिया गया था। इस दौरान जाफरी बेगम के तीन पुत्र व तीन पुत्री हुई। तीन पुत्र थे सईद मोहम्मद जफर अली खान प्यारे मियाँ, सईद मोहम्मद वली खान नवाब जान साहब, सईद मोहम्मद मेहंदी अली खान अच्छे साहब। अच्छे साहब के दो पुत्र थे, हैदर सुल्तान व सफदर सुल्तान। जान साहब म्यूनिसिपलिटी में चेयरमैन पद पर कार्यरत रहे हैं। तीन पुत्रियां थीं, फातिरा सुल्तान बेगम, डॉट सकीना सुल्तान बेगम, ताकिया सुल्तान बेगम। आज नवाब दूल्हा की पौत्री डा अजरमी दख्त सफावी पर्शियन रिसर्च इंस्टीट्यूट अलीगढ़ विश्वविद्यालय में डायरेक्टर पद पर कार्यरत है। आपको भारत में लेखन के लिए राष्ट्रपति पुरस्कार व ईरान सरकार का उच्च पुरस्कार मिल चुका है। अगर पोस्ट पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें व बेल बटन दबाना न भूलें।